Maharashtra में विधानसभा चुनाव की घोषणा हो गई, लेकिन घोषणा से पहले एक बड़ी घटना जो हुई ये कि राज्यपाल द्वारा विधानसभा परिषद के जो 12 सीटें थी उसमें से 7 सीटों का नाम घोषित कर दिया गया, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के 3, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के 2 और शिवसेना शिंदे गुट के 2। इसमें सबसे प्रमुख नाम था पोहरा देवी देवस्थान के महंत बाबू सिंह जी महाराज का। ये ऐसा नाम था कि जो किसी ने सोचा नहीं था कि अचानक किस तरह से जो है नाम आएगा और जो है उन्हें विधायक की दे दी जाएगी राज्यपाल द्वारा, यानी कि जो राज्यपाल के कोटे से जो 12 सीटें होती है उसमें। हम मौजूद हैं पोहरा देवी में, हमारे साथ मौजूद हैं महंत बाबू सिंह जी महाराज। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि कैसे विधायकी जो ये है, क्योंकि कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आते हैं, महाराज जी शायद खुद ही उनसे जो देवी की जो प्राण प्रतिष्ठा या कहें माफ़ करिएगा जो पूजा है वो करवाते हैं। उसके बाद एक अचानक सा आता है, ये किस तरह का स्वरूप बना, किस तरह की चीज़ें हुई, किस तरह की विधायकी जो है महाराज जी के पास है, ये तमाम जो सवाल है इनसे जानेंगे। पहले तो महाराज जी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपने कीमती जो समय दिया व्यस्त में से। आप विधायक निर्वाचित हो गए हैं, आपने शपथ ली राज्यपाल की तरफ, कैसे रहा, किस तरह के किस तरह से आपके पास आया कि आपको विधायक बनना है? आपको पहले से पता था कि नहीं पता था कि अचानक से आपके पास आया?
आई भवानी माता जगदम्बा, भगवान सदगुरु सेवालाल महाराज, प्रभु रामचंद्र जी, पवन सुत हनुमान जी, धर्मगुरु रामराव जी महाराज, इनको वंदन करके आज हमारे nagpur से हमारे भक्त media वाले इस पवित्र स्थान पे दर्शन को आए और ये मुलाकात के लिए आए। ये जो कल हमारे maharashtra में युति सरकार ने ये जो राष्ट्रपति राज्यपाल का सदस्य पद का उम्मीदवारी निष्ठ किए, वो मुझे भी नहीं मालूम था कि अचानक मैं कार्यक्रम को गया था। उसी वक्त हमारे maharashtra के डिप्टी सीएम देवेंद्र जी फडणवीस साहब, बावनकुले साहब, गिरीश महाजन साहब मुझे फ़ोन किए 7 बजे कि गुरुजी आप कहाँ हैं, तो मैं इधर वास्तव में कार्यक्रम हूँ। तो आपको मैं धन्यवाद करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, आप जल्दी से जल्दी मुंबई आना। तो मैं अचानक घबरा गया, क्या बात है भाई, तो मैंने तो अभी तक मेरे को ये मालूम ही नहीं था। तो जैसे आप हमारे इत पवित्र स्थान पे, ये माता जगदम्बा का स्थान है, सदगुरु सेवालाल महाराज रामराव बापू का स्थान है। 5 अक्टूबर को भारत के पंतप्रधान माननीय नरेंद्र जी मोदी साहब 2017 में एक कुंभ मेला हुआ था। उस वक्त मैं खुद जाके हमारे माजी गृह मंत्री हंसराज जी भैया साहब और मैं खुद जाके मोदी जी से मिले। मोदी जी ने मुझे बताया गुरुजी मैं एक बार पोहरादेव को ज़रूर आऊँगा, जब मेरे को मौका मिलेगा उस वक्त मैं आऊँगा। तो हमने ऐसे संदेशा दिए उनको कि हमारे जो गुरु है वो आप तुम नव, नव, नवरात्र में आना करके ऐसा उनको हम संदेशा दिए। तो चैत्र नवरात्र में तो नहीं आए, लेकिन कल घट स्थापना नवरात्र में माता जी को दर्शन के लिए आए, भगवान रामराव बापू का, सेवालाल महाराज का आशीर्वाद लिए। ये खुशी की बात है। ये जो हमारा समाज है, वनवासी समाज है, ये हर देश देश में हमारा समाज विक्रवा समाज है। आज हमारा भारत देश में बंजारा समाज 14 से 15 कोटि बंजारा समाज है। इस बंजारा समाज में जो सब श्रेष्ठ सदगुरु सेवादास महाराज है, उनके भाई, उनके पिताजी सेवादास महाराज के भीमा नायक, 3 भाई थे वो, भीमा नायक, हेमा नायक और खेमा नायक। भीमा नायक maharashtra में आ गए, इस बंजारा समाज को ओबीसी का सहूलत है। खेमा नायक आंध्र प्रदेश में, नलगुंडा, देवरगुंडा, गुंटूर में है, उधर हमको आदिवासी सहूलत है। इधर कर्नाटक में रूपा नायक है, उनको एससी सहूलत है। तो हमारा हमेशा गुरुजी का भी कहना था, हमारा भी कहना था कि हम हर देश में हमको एक सूची मिलना, हमारे समाज को न्याय मिलना, हमारा जो भगवान सदगुरु सेवालाल महाराज है उसका 15 फरवरी उनका जन्मदिन रहता, उस दिन छुट्टी रहना, समाज को न्याय मिलना, बाल बच्चे को शिक्षण मिलना, हमारे जो बच्चे हैं उनको भी शिक्षण मिलना, स्कूल निकलना, ऐसा एक पोहरा देवी ये बंजारा समाज की काशी है। इस पवित्र स्थान पे अगर रोज़ाना डेली कितने पब्लिक आते हैं वो आप सबको मालूम है, देश वाले को। श्री नवरात्र में, श्री रामनवमी के दिन भी कम से कम 5-6 लाख पब्लिक आते, घट स्थापना में दिवाली दसरा को आते। उसी वक्त से उन सबको यही संदेशा मालूम था। उसी वजह से हमको ऐसा लगा कि जो हमारा कुछ समाज का जो कुछ सपना है वो सपना सफल होने के कारण से को हमको ये राष्ट्रपति का, रा-, राज्यपाल का जो सम्मान मिला है उसी वजह से मिला, कैसे हमको वैसे याद आती है। अगर हमको ये मौका मिला है, हमको तो कुछ भी मालूम नहीं था, लेकिन टाइम पर ये घोषणा हो गई तो हम भी सोचने लगे। हमारे जो हमारे सब गोतवाड़ा है उन्हें भी बोले कि ठीक है, अगर अपने समाज के लिए अपने को मिल रहा है तो ज़रूर आप लीजिए। शपथ विधि हुई, हमारा जो न्याय न्याय मिलेगा और पोहरा देवी का विकास हो रहा है। आज हमारा युति सरकार ने छः सौ, साढ़े छः सौ करोड़ रुपए पोहरा देवी को दिए। कल नंगारा का का हुआ, सेवालाल महाराज का मंदिर हो गया, रामराव बापू का मंदिर भी चल रहा है, माता जी का मंदिर बाकी है और हर बात की सौ सहूलत होने वाली है। गुरुजी ने हमारे बापू रामराव बापू ने मेडिकल कॉलेज के बारे में भी सोच रहे थे, यहाँ एक मेडिकल कॉलेज भी होना, डिग्री कॉलेज होना, इंजीनियर कॉलेज होना, हर बात की सही सुविधा के लिए उनको महाराज जी की खूब खूब तमन्ना थी। वो तमन्ना पूरे होने के लिए हमको कल राष्ट्र राजा राज्यपाल का ये मौका मिला है कि हम सही बात से इस समाज के लिए, देश के लिए, सनातन हिंदू धर्म के लिए हम तन मन धन से ये कार्य सफल करेंगे। ये आपको मैं खुशखबरी देता हूँ।
महाराज जी, जैसे कि आपने कहा कि समाज को लेकर काम करने हैं, शिक्षा हो गया, मेडिकल कॉलेज हो गया, इन तमाम बातों का आपने जिक्र किया। पहला काम क्या रहेगा जो आप सबसे, अभी आप विधायक निर्वाचित हो गए हैं, राज्य चुनाव में चला गया है, लेकिन जब चुनाव समाप्त होने के बाद पहला काम जो आपका क्या रहेगा जो आप एक विधायक के तौर पर सरकार के सामने या जो आप करेंगे सबसे पहला काम?
जिस वक्त अधिवेशन होगा उस वक्त ये जो हमारे मांगी है, ये मांगी हम सब पूरी मांगी तो मंत्री महोदय से मांगेंगे। अब जो अगले वाले जो हमको देंगे वो हम सफ़र करेंगे।
चुनाव की बात न करें तो थोड़ी सी चीज़ें अधूरी लगती हैं। विरोधी जो है वो ये आरोप लगा रहे हैं कि चुनाव का समय है और बंजारा समाज का वोट चाहिए, ज़मीन जो है भाजपा की यहाँ पे खिसकती जा रही है maharashtra के अंदर, खासकर vidharbha के अंदर। इसी को भरने के लिए आपको जो विधायकी दी गई है, यानी कि आपको सदस्य इसीलिए बनाया कि भैया बंजारा समाज का वोट चाहिए।
वैसा कुछ भी नहीं, आजकल तो सब सब कुछ कुछ समझता है, लेकिन आप जैसे जैसे सब देश में सब पक्ष है, अब जैसे अभी maharashtra में कितना पक्ष है वो तो आपको मालूम है, तो पक्ष के तरीके से सब काम होने वाला है। अभी हमारे जो समाज है वो तो जैसा उनको टाइम पर मौका मिलेगा वैसा तो होने वाला है।
टाइम पे मौका मिलेगा। अभी हम लोग आ रहे थे, हमने बहुत सारे लोगों से बात करी, बोले कि महाराज जी को विधायकी मिल गई है, महाराज जी का आदेश ऐसा होता है कि जो महाराज जी ने कह दिया वही सर्व समाज के लोगों को मान्य होता है। तो फिर महाराज जी का आदेश क्या है?
महाराज जी का कहना वही है कि इस गांव में अभी तक कुछ भी नहीं होता, अभी अभी दो साल से इतना प्रगति हो रही, तो आप खाली एक सौ रुपये के लिए दिन भर में अपन खेती में काम करते, तो इतना हमको ये समझा गवर्नमेंट ने फंड दिए, तो इसका भी तो सब समाज विचार करने वाला है ना।
समाज विचार करेगा इसको लेकर?
जरूर जरूर विचार करेंगे ना।
हमें तो बटा हुआ दिख रहा था, हम पुसद से आ रहे हैं, उसके आगे भी आ रहे हैं, नाराज़गी ज़्यादा है। आप जिस, जिस पार्टी से अगर अभी आपको जिसने निर्वाचित किया है, आपने बातचीत की,
ये तो मुझे कुछ मालूम ही नहीं था, पार्टी का तो सवाल नहीं है, हम तो धर्मगुरु है, लेकिन हमको ऐसा मौका मिल गया, समाज के लिए मिला है। हम समाज के लिए, हमारे सब तमाम भक्तों के लिए, सनातन हिंदू धर्म के लिए जो कार्य करना क्या वो कार्य हम सफल करने वाले हैं।
तो क्या लग रहा है महाराज जी, चुनाव में है, किसकी सरकार बनते हुए देख रहे हैं? क्योंकि अब आप भी राजनेता हो गए हैं, आप महाराज संत तो हैं ही हैं, अब
अभी तो संत है, हमारा काम तो आशीर्वाद देने का है, हम तो आशीर्वाद देंगे।
किसको देंगे महाराज जी?
नहीं, अब तो आशीर्वाद तो देना ही है सभी को, सभी को देना।
तो वही तो है सवाल, तो मुझे कहिए महाराज जी आशीर्वाद किसका? अभी तक महाराज जी जो सर्व, सर्व सभी के लिए थे, अब महाराज जी एक धड़े से दिखते हुए दिख रहे हैं, तो महाराज जी का जो यो है आशीर्वाद है वो एक तरफा रहेगा कि सबके साथ जाएगा?
नहीं नहीं, ये ये तो धर्म धर्म के लिए दिए ना ये, ये क्या ऐसा राजकारण के लिए नहीं दिए ना, ये जो अभी राष्ट्र राज्यपाल का जो नियुक्ति होती है ना, वो धर्म में जो अच्छा काम करता है, धर्म के लिए, धर्म की रक्षा के लिए ये जो हमको पद मिला है, हम तो धर्म की रक्षा करेंगे।
हाँ, maharashtra में क्या स्थिति देख रहे हैं आप? तीन तीन पार्टियां हैं, एक पक्ष में भी तीन है, विपक्ष में भी तीन है, किस तरह की चीज़ें आप देख रहे हैं? एक आम नागरिक की तरह एक उस तरह देखें तो आप क्या कहते हैं कि जनता को लेकर जिस तरह की या जनता में बातें चल रही हैं वो है कि नहीं, अब बदलाव का मूड है, महाराज जी के हिसाब से क्या है चीज़?
वो तो कुछ भी नहीं हम बता सकते, हम तो साधु लोग हैं, सन्यासी लोग हैं, हमको मिल गया मौका तो हम खुशी की बात है, वो धर्म, धर्म की बात है वो।
करो जो हमने बात सुना कि अब जो महाराज जी कहेंगे वही होगा, तो क्या है ऐसा महाराज जी क्या कहते हैं और इस बार क्या सोच रहे हैं महाराज जी कहने के?
जब मौका आएगा तब दे देंगे सब।
तो ये थे महाराज, अ, बाबू सिंह जी, जिनका कहना है कि जब समय आएगा तब वो चीज़ें स्पष्ट करेंगे। हालांकि उनका ये कहना है कि जो उन्हें पद मिला हुआ है समाज को लेकर, अपने धर्म को लेकर किस तरह वो चीज़ें रखें, उन्होंने अपना एक चीज़ बताई। मेडिकल कॉलेज और, और तरह की सुविधा है, खासकर पोहरा देवी को लेकर उन्होंने जो बातें की, उनका प्र-, प्रमुख काम ये रहेगा कि जब सरकार निर्वाचित होगी या जब उन्हें विधानसभा के विधान परिषद में बैठने का मौका मिलेगा तो सबसे पहला जो प्रस्ताव वो यही करेंगे। आ, सर, तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें अपना कीमती समय दिया उसके लिए। आ, कैमरामैन जितेंद्र खापरे के साथ रवि शुक्ला, ucn news, यवतमाल।